हेलो स्टुडेंट वेलकम टू माई यूटूब चैनल एक एम्टी कोर्स आज में ग्लास नाइंत का चेप्टर टू पॉलोमियल्स उसका एक्ससाइज 2.5 का क्वेशन नमबर 14 बताने जारह हम क्वेशन नमबर 14 बोड़ा है कि without actually calculating the cubes find the value of each of the following हमको जो क्वेशन नमबर फर्स्ट एम दो थो क्वेशन दिया है फर्स्ट में या सेकेंड में एक cube को calculate ना करते हुए तो calculate नहीं करना है direct हमको value find करना है तो direct value find करने कर लिए हम कोई identities का use करना पड़ेगा तो identities है x cube plus y cube plus z cube है इसी का form में किसके equal होगा 3xyz कब होगा एक condition में होता है जब x plus y plus z 0 हो आईए मिलाते हैं क्या 0 है देखें माइनस 12 प्लस 7 प्लस 5 0 हो जाएगा या क्या जाएगा 7 5 12 हो जाएगा ठीक तो हो जाएगा 0 तो इस पर रख देंगे तो आईए रखते हैं माइनस 12 का q plus 7 का q plus 5 का q multiply 3 into minus 12 into minus 12 into 7 into 5 थी अब multiply करेंगे तो क्या जाएगा हमारा माइनस का एक माइनस हो जाएगा और direct multiply करेंगे तो हम 1260 आ जाएगा यह आपका answer हो जाएगा आप multiply करके देख सकते हैं ऐसे ही question number second को भी करना देखिए इसमें वही चीज करना है वही आइडनेटीज लगेगा पहले हमको यह चेक करना है यह वाला मिन इंपोर्टेंट है जो condition दिया है तो चेक कीजिए 28 plus minus 15 minus 13 plus minus 13 तो देखिए अब इसको जोड़िए minus 15 minus 13 कित्रा हो जाता है minus 28 minus 28 में 28 को घटाएंगे तो कित्रा हो जाएगा 0 हो जाएगा इसको आप solve करेंगे तो 0 ही आएगा अब आई इसमें put कर देते हैं x q मतलब क्या हुआ 28 का q y q मतलब minus 15 का q z q मतलब minus 13 का q इसके एको लोगा 3 into x क्या है 28 y क्या है minus 15 z क्या है minus 13 ठीक है multiply कीजिए देखिए 2 minus से minus into minus करेंगे तो प्लस आजाएगा चलिए प्लस हो गया अब multiply करेंगे आप इसको जब डाइट multiply करेंगे या कैसे भी calculator की सायता से तो 16,380 आ जाएगा बस यह आपका answer हो जाएगा बस यह करना है अगर आपने इस identities को नहीं पढ़ा तो आप हमारे पिछली वीडियो जस्ट पिछली वीडियो यानि question number 13 को जाएगा देखिए यह identities मैंने प्रूफ किया है जिसमें condition था x plus y plus z equal to 0 अगर हमारा वीडियो अच्छे लागे तो हमारा चैनल AKMT Quartz को सब्स्राइब कीजिए एक लाइक कीजिए और पिछला वीडियो यानि question number 13 को देखने के लिए आप हमारे playlist में जाएगे